आज से चैत्र नवरात्रि शुरू हो गई है। इस बार नवरात्रि में माता रानी अश्व पर सवार होकर आएंगी। वहीं नवरात्रि का समापन रविवार को हो रहा है, इसलिए माता की विदाई महिष की सवारी पर होगी। वैसे तो शास्त्रों में 4 नवरात्रि का जिक्र है, लेकिन चैत्र और शारदीय नवरात्रि सबसे अहम माना जाता है। नवरात्रि के 9 दिनों में माँ दुर्गा के 9 स्वरूपों, माँ शैलपुत्री, माँ ब्रह्मचारिणी, माँ चंद्रघंटा, माँ कुष्मांडा, माँ स्कंद माता, माँ कात्यायनी, माँ कालरात्रि, माँ महागौरी और माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है। लोग इस दौरान घंट स्थापना करते हैं और माँ दुर्गा का आवाहन करते हैं। नवरात्रि के 9 दिनों का व्रत भी रखा जाता है। नवरात्रि में कलश स्थापना का विशेष महत्व होता है। इस बार कलश स्थापना के लिए शुभ मुहूर्त सुबह 6:10 से 8:31 तक है। वहीं दोपहर में 12 बजे से लेकर 12:50 तक है। कलश की स्थापना मंदिर के उत्तर पूर्व दिशा में करनी चाहिए और मां की चौकी लगाकर कलश को स्थापित करना चाहिए। सबसे पहले उस जगह को गंगाजल से छिड़ककर पवित्र कर लें। फिर लकड़ी की चौकी पर लाल रंग के स्वास्तिक बनाकर कलश को स्थापित करें। कलश में आम का पत्ता रखें और इसे जल या गंगाजल से भर दें। साथ में एक सुपारी, कुछ सिक्के, दुर्वा हल्दी की एक गांठ कलश में डालें। इसके बाद कलश के मुख पर एक नारियल लाल वस्त्र में लपेट कर रख दें। वहीं चौकी की स्थापना के लिए एक लकड़ी की चौकी को गंगाजल या स्वच्छ जल से धोकर पवित्र कर लें। इसे साफ कपड़े से पोंछकर लाल कपड़ा बिछाएं। चौकी के दाएं ओर कलश रखें। चौकी पर मां दुर्गा की फोटो या प्रतिमा स्थापित करें। माता रानी को लाल रंग की चुनरी ओढ़ाएं और धूप दीप से पूजा करें। 9 दिनों तक चलने वाली अखंड ज्योति माता रानी के सामने जलाएं। मां दुर्गा को चूड़ी, वस्त्र, सिंदूर, कुमकुम, पुष्प, हल्दी, रोली, सुहाग का सामान अर्पित करें। मां दुर्गा को इत्र, फल और मिठाई अर्पित करें। इसका विशेष महत्व होता है। अब दुर्गा सप्तशती के पाठ, देवी माँ के स्तोत्र, सहस्त्रनाम आदि पाठ करें। माँ दुर्गा की आरती उतारें। इसके बाद वेदी पर बोए अनाज पर जल छिड़कें। नवरात्रि के 9 दिन तक माँ दुर्गा की पूजा अर्चना करें और जौ पात्र में जल का छिड़काव करें। माँ दुर्गा को सुख, समृद्धि और धन की देवी माना जाता है। ऐसे में नवरात्रि के दौरान माँ दुर्गा के 9 स्वरूपों की पूजा करने से व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी होती है।